आज का ये टॉपिक क्या है? Profit and Loss, लाभ और हानि। देखते हैं और इसको स्टार्ट करते हैं। अब इसमें कौन कौन से टर्म आएंगे सब वो पहले सीख लेंगे। पहले आपका आएगा कॉस्ट प्राइस। क्या आएगा? Cost price. उसके बाद क्या आएगा, इसको हम सीपी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सीपी। बेसिक से मैं सब टर्म से आपको फैमिलियर करा देता हूँ एक बार। यानी क्या हो जाएगा, इसी को क्रय मूल्य भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अब देखिए सेलिंग प्राइस क्या होता है, सेलिंग प्राइस, इसको शॉर्टकट में क्या लिखते हैं, एसपी, यानी विक्रय मूल्य। क्या होगा? विक्रय मूल्य। अब लाभ और हानि आता है। क्या आता है? लाभ। लाभ तो समझ ही रहे हैं ना, पूरा दुनिया तो इसी पे टिका हुआ है। इसको क्या बोलते हैं? प्रॉफिट, या गेन भी लिखा रहेगा। क्या लिखा रहेगा? गेन। और क्या लिखा रहेगा? लॉस, हानि। क्या रहेगा? लॉस रहेगा। इतना सारा बेसिक सा टर्म होगा। उसके बाद आपका अंकित मूल्य रहेगा। क्या रहेगा? अंकित मूल्य, मतलब मार्क प्राइस। क्या रहेगा? देखते होंगे कि कभी-कभी आप लोग सामान लेने जाते होंगे तो कोई प्रोडक्ट पे ना कोई प्राइस लिखा रहता है, वहीं क्या होता है, मार्क प्राइस होता है। उसके बाद क्या आएगा आपका? डिस्काउंट, यानी क्या होगा? छूट। ये सारे टर्म्स इसमें होते हैं, ठीक है। ये सारे term cost price, selling price, लाभ हानि और अंकित मूल्य और डिस्काउंट होता है। अब इसी से रिलेटेड हम सारे इसमें पढ़ेंगे कि देखेंगे कि आखिर कॉस्ट प्राइस कब निकलेगा, सेलिंग प्राइस कब निकलेगा, लाभ कब होगा, हानि कब होगा, अंकित मूल्य क्या है, डिस्काउंट क्या है, और बाकी सबका रेशियो भी हम चेक करेंगे। देखते हैं आप अब एक एक का देखते हैं इसमें हम लोग फॉर्मूला। पहले आप आइए आपका एसपी। एसपी मतलब क्या हो गया? विक्रय मूल्य। तो अब इसमें क्या होगा? सीपी इंटू हंड्रेड प्लस या माइनस प्रॉफिट या लॉस परसेंटेज क्या होगा? बाई हंड्रेड। ये हो गया। अब सीपी निकालना हो तो क्या होगा?
SP into hundred, hundred plus minus profit या लॉस परसेंटेज। आ रहा है समझ में ना, क्लियर? ये सारा बेसिक है, सारे बेसिक से बता रहा हूं मैं, ठीक है, एक एक टॉपिक को बेसिक से क्लियर कर रहा हूं। अब आपका प्रॉफिट कब निकलेगा? एसपी माइनस सीपी, क्या होगा? प्रॉफिट परसेंटेज कब निकलेगा? Profit by CP into hundred. अब आइए, अब लॉस के बारे में देखते हैं। लॉस कब निकलता है? कोई वस्तु पे लॉस कब होता है? जब ज्यादा में खरीदे और कम में बेचे, यानी सीपी माइनस एसपी। लॉस का परसेंटेज कब निकलेगा? लॉस का परसेंटेज कब निकलेगा? लॉस बाई सीपी इंटू क्या होगा? हंड्रेड। अब देखिए, अब मार्क प्राइस क्या होता है? मार्क्स प्राइस जो होता है इसी पे क्या निकलेगा आपका? डिस्काउंट। इसी पे क्या होगा? डिस्काउंट दिया जाता है। हमेशा डिस्काउंट कब दिया जाता है? मार्क प्राइस पे। और डिस्काउंट देने के बाद क्या मिलता है आपका? सीपी मिलता है। क्या मिलता है? सीपी। तो आप समझ में आया कि आखिर डिस्काउंट हम किस पे देते हैं? मार्क प्राइस पे देते हैं। तो मार्क प्राइस पे जो डिस्काउंट देंगे, जैसे देखिए कोई वस्तु का अगर एक सौ पचास रुपया मूल्य दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है? एक सौ पचास रुपया। आपको कोई दुकानदार बोल रहा है कि आपको इस पे बीस परसेंट का डिस्काउंट दे देंगे, कितना दे देंगे? बीस परसेंट का डिस्काउंट दे देंगे, तो एक सौ पचास रुपया का बीस परसेंट कितना हो जाएगा? तीस। यानी तीस रुपये आपको डिस्काउंट दे दिया ना, तो यानी आपको कितना में खरीद लिया आप, उसका सीपी कितना हो गया आपके लिए एक सौ बीस। समझ में आए? अब देखिए कि एक इंपॉर्टेंट फार्मूला जो लिख रहे हैं, हंड्रेड प्लस लाभ प्रतिशत, हंड्रेड माइनस हानि नहीं है, सॉरी ये डिस्काउंट है। देखते हैं एक इसको सही करते हैं।
देखिए अगर लाभ रहेगा तो प्लस हंड्रेड माइनस क्या रहेगा, डिस्काउंट। अगर हानि रहेगा तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, माइनस। अगर हानि हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है। ये सारा खेल है यहाँ पे। तो ये सारा फार्मूला समझ में आया, लेकिन हम क्वेश्चन बिना फार्मूला के भी करेंगे, सारे क्वेश्चन को हम बिना फार्मूला के करेंगे और देखेंगे समझेंगे कि आखिर बिना फार्मूला, अगर एग्जाम में आपका फार्मूला भूल भी जाते हैं तो आखिर क्वेश्चन कैसे अटेम्प्ट किया जाएगा। आइए क्वेश्चन कुछ समझते हैं, क्वेश्चंस कुछ समझते हैं, ऐसे बेसिक सा कुछ क्वेश्चंस देखते हैं, ठीक है। अगर आठ सौ रुपया की वस्तु को बीस प्रतिशत के लाभ पर बेचते हैं, हैं तो विक्रय मूल्य बताइए। क्या बताइए? तो विक्रय मूल्य बताइए, विक्रय मूल्य क्या होगा, ठीक है, समझ में आया। अब देखिए इसका सॉल्यूशन क्या होगा, पहले समझिए। पहले एक फॉर्मूला जो लिखा हुआ है, क्रय मूल्य क्या दिया हुआ है, एट हंड्रेड। क्या है क्रय मूल्य? एट हंड्रेड। लाभ कितना दिया हुआ है इसका, लाभ प्रतिशत बीस प्रतिशत, ठीक है। तो विक्रय मूल्य का फॉर्मूला क्या होगा, क्रय मूल्य गुने हंड्रेड प्लस लाभ प्रतिशत क्या है बटा हंड्रेड, क्या है। अब देखिए क्रय मूल्य कितना है आठ सौ, हंड्रेड प्लस बीस बटा हंड्रेड यानी आठ सौ गुने एक सौ बीस बटा सौ, तो बारह अठे छियानवे यानी नौ सौ साठ रुपया। कितना? नौ सौ साठ रुपया में बेचा गया। कितना में? ठीक है, कितना में बेचा गया? नौ सौ साठ रुपया। ये तो समझ में आ गया फॉर्मूला से, लेकिन अगर आपको फॉर्मूला भी नहीं पता है तो कैसे बना सकते हैं। बीस प्रतिशत का लाभ हो रहा है, ठीक है, तो पहले बीस प्रतिशत लिखिए, एक बटा पाँच। परसेंटेज में ऑलरेडी हमने डिस्कस किया है, अगर आप लोग परसेंटेज का वीडियो नहीं देखे हैं तो सबसे पहले वो जाके देख लीजिए, ठीक है। अब लाभ हो रहा है यानी प्लस याद रखिए, हमेशा ये नीचे वाला सीपी रहता है, हमेशा ये क्या रहता है, सीपी रहता है, ठीक है। तो अब देखिए, यानी पाँच का वैल्यू कितना दिया हुआ है रुपया में, आठ सौ, तो कितना टाइम ज़्यादा है, सोलह। तो अब एक, एक लाभ हो रहा है ना, तो कितना हो जाएगा, five plus one six, six का वैल्यू कितना होगा, इसमें भी क्या होगा, एक सौ साठ से मल्टीप्लाई, यानी सोलह छक छियानवे, नौ सौ साठ। क्लियर, समझ में आया? क्या समझे हम लोग कि अगर नहीं भी पता रहेगा कुछ भी तो फिर भी हम इसको बना सकते हैं। बस याद रखना है कि नीचे वाला जो बेस होता है ना, बेस, वो हमेशा क्या रहता है, कॉस्ट प्राइस रहता है। जो बेस होता है वो हमेशा क्या रहता है, कॉस्ट प्राइस। अगर यही क्वेश्चन में हानि रहता तो हम लोग हानि पे बनाते हैं, ठीक है। अब आइए क्वेश्चन हानि पे करके देखते हैं एक बार। अब देखिए, अब उतना बड़ा क्वेश्चन नहीं लिखूंगा, अब समझिए। क्रय मूल्य अगर सेम क्वेश्चन देता हूँ एट हंड्रेड, ठीक है, हानि प्रतिशत कितना है, बीस, तो विक्रय मूल्य क्या होगा, सेम समझिएगा, तो विक्रय मूल्य क्या होगा, तो सेम वही फार्मूला, क्रय मूल्य गुने सौ प्लस, तो हानि है तो माइनस बटा हंड्रेड, यानी कितना होगा, eight hundred into eighty by hundred, आठ अठाई कितना होगा, चौंसठ, यानी छः सौ चालीस, कितना होगा, छः सौ चालीस होगा। ये तो इस बेसिस पे हो गया क्लियरली। अगर ऐसे निकालेंगे तो क्या होगा समझिए, बीस प्रतिशत इक्वल टू एक बटा पाँच आएगा ना, बीस प्रतिशत इक्वल टू क्या होगा, एक बटा पाँच, थोड़ा सा ऊपर से ले लेता हूँ, बीस प्रतिशत इक्वल टू क्या होगा, एक बटा पाँच। क्लियर, बीस प्रतिशत इक्वल टू क्या होगा, एक बटा पाँच। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है आपका, हानि हो रहा है, क्या हो रहा है यहाँ पे आपका, हानि हो रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पे सीपी कितना हो गया, पाँच, एसपी कितना हो गया, हानि में तो माइनस होता है ना, चार, तो पाँच का वैल्यू कितना दिया हुआ है, आठ सौ, कितना टाइम से, एक सौ साठ, तो चार का वैल्यू कितना होगा, छः सौ चालीस। क्लियर आया समझ में? तो ये फंडा था यहाँ पे, ठीक है, कि अगर नहीं भी पता रहेगा आप लोगों को तो क्वेश्चन पता चल जाएगा। आखिर ये कंसेप्ट मालूम रहेगा नीचे वाला कि बेस जो रहता है इसमें वो सीपी पे कैलकुलेट रहता है। अब थर्ड नंबर देखिए क्या दिया रहेगा। अगर एसपी दे देते हैं वन थाउजेंड, कितना दे देते हैं? वन थाउजेंड, और लाभ प्रतिशत कितना दे देते हैं? बीस प्रतिशत। कितना दे देते हैं? बीस प्रतिशत। कितना दे देते हैं? बीस प्रतिशत। ठीक है, तो अब आपसे पूछा जाएगा इसका सीपी फाइंड आउट कीजिए, मतलब क्रय मूल्य फाइंड आउट कीजिए। क्रय मूल्य क्या होगा? वाट। तो फॉर्मूला लगाइए, सीपी का क्या होता है फॉर्मूला क्रय मूल्य का? एसपी गुने हंड्रेड बाई हंड्रेड प्लस लाभ प्रतिशत। क्या होगा? हंड्रेड प्लस लाभ प्रतिशत होगा। बोलिए सीपी का फॉर्मूला क्या होता है? एसपी गुने हंड्रेड, हंड्रेड प्लस लाभ प्रतिशत। ठीक है, अब समझिए, कोई डेटा आसान ले लेते हैं जो कट जाए, ये कटाने में थोड़ा प्रॉब्लम होगा। ठीक है, कोई डेटा इजी ले लेते हैं, समझते हैं। मैं मुझे बस समझाना है, क्या ले लेता हूँ, पच्चीस परसेंट ले लेता हूँ। क्या ले लेता हूँ? पच्चीस परसेंट। तो हंड्रेड प्लस पच्चीस, one thousand into hundred by एक सौ पच्चीस, पच्चीस अट्ठे कितना होगा? एक हज़ार। ये कितना आएगा? आठ सौ। ये कितना आएगा? आठ सौ। क्लियर? यहां तक समझ में आया? तो अगर हमको ये सब कुछ नहीं मालूम है फॉर्मूला, तो हम कैसे लिखेंगे? तो वही चीज मैं बता रहा हूं। पच्चीस प्रतिशत का मतलब कितना होता है? एक बटा चार। पच्चीस प्रतिशत का मतलब कितना होता है? एक बटा चार। नीचे वाला क्या रहता है? सीपी। इसमें क्या हो रहा है? लाभ हो रहा है। क्या हो रहा है? लाभ, समझिएगा। तो सीपी कितना है? चार। एसपी कितना होगा?
पाँच। लेकिन क्वेश्चन में एसपी का वैल्यू दिया है ना एक हज़ार, मतलब पाँच का वैल्यू दिया हुआ है रुपया में कितना, एक हज़ार। तो चार, तो कितना टाइम्स ज़्यादा है, टू हंड्रेड टाइम्स, दो सौ बार। तो चार का वैल्यू क्या होगा, ये भी दो सौ बार ज़्यादा होगा, तो कितना आएगा, आठ सौ रुपया। कितना आएगा, आठ सौ रुपया। क्लियर हुआ, आया समझ में? सारा बेसिक बता रहा हूं मैं, इतना बेसिक बता रहा हूं, अब क्वेश्चन अच्छा अच्छा भी कराऊंगा। समझ में आ गया, क्लियर? डेटा भी चेंज करूंगा इसमें। अब देखिए, अगर अब वो फार्मूला कहाँ कब दिक्कत होगा अब समझिए। जैसे एसपी फाइंड आउट करना है, अगर सीपी दिया हुआ है इतना प-, अगर सीपी दे देता है वन थाउजेंड, ठीक है, और प्रॉफिट परसेंटेज दे देता है आपका साढ़े बारह परसेंट, कितना दे देता है, साढ़े बारह परसेंट। अब बताइए, अब इस डेटा को ऐड करने में थोड़ा सा टफ है ना, हंड्रेड में ऐड कीजिएगा निकालिएगा तो थोड़ा सा प्रॉब्लम आएगा। इसी दिन के लिए वो चीज़ मैं समझाया था आप लोगों को, ठीक है, कि जब ऐसा कुछ देना नंबर तो कैलकुलेट करना आसान हो, तो फार्मूला यूज मत कीजिए। अब डायरेक्ट आइए सॉल्यूशन में, साढ़े बारह परसेंट का वैल्यू क्या होता है, हम बताए थे एक बटा आठ, याद कर लीजिए। कैसे निकलेगा, पच्चीस बटा दो गुने इधर नीचे वाले में सर एक बटा आठ, ठीक है। अब क्या बोले थे कि नीचे वाला क्या होता है हमेशा सीपी, क्या होता है हमेशा, क्या होता है सीपी। अब सुनिए, अगर सीपी इसका आठ है तो एसपी कितना है, एक का फायदा हो रहा है तो नौ है, कितना है, नौ है। अब सेम इस पर डेटा फिट कीजिए, आठ का वैल्यू कितना है बताइए, एक हजार, कितना है, एक हजार। तो कितना टाइम्स ज्यादा है, एक सौ पच्चीस टाइम्स ज्यादा है। तो नौ का वैल्यू कितना होगा, इसमें भी एक सौ पच्चीस से मल्टीप्लाई कीजिए, कितना आएगा, ग्यारह सौ पच्चीस, कितना आएगा, कितना आसानी से बन चुका है ये, ठीक है। तो बार बार बोल रहा हूं कि फॉर्मूला याद रखना जरूरी है, बट लेकिन ये हमेशा याद रखना है, बड़े बड़े नंबर्स में वो काम आएंगे आपको, ठीक है। कि नीचे वाला जो रहता है फ्रैक्शन का जो बेस होता है, जो भिन्न का जो बेस रहता है, भिन्न का जो नीचे वाला हर रहता है, हर वो क्या रहता है आपका, हमेशा क्या रहता है, क्रय मूल्य। क्या रहता है हमेशा, क्रय मूल्य। क्या रहता है, भिन्न का जो हर रहता है वो हमेशा क्या रहता है, क्रय मूल्य, ठीक है। लाभ अगर होगा, लाभ के केस में, अगर केस में फर्स्ट में लाभ होता है, क्या होता है लाभ, तो क्रय मूल्य में क्या कीजिएगा, लाभ जोड़ दीजिएगा, ठीक है, भिन्न वाले में, तो क्या निकल जाएगा आपका, विक्रय मूल्य। बहुत डिटेल्स में मैंने कवर किया है, ठीक है, पूरा बेसिक ले गया हूं मैं। और वही क्रय मूल्य अगर रहेगा, इसमें से माइनस कर दीजिएगा हानि, तो क्या निकलेगा, यहां से विक्रय मूल्य निकलेगा, ठीक है। बेसिक, बहुत बेसिक था ये, सारा चीज था, ये बेसिक सा कंसेप्ट था, ठीक है। अब इसमें किस किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे वो सब समझेंगे। पहला आपका टाइप हो सकता है कि वस्तु रहेगा का नम-, नंबर, वस्तु का संख्या, ठीक है, क्रय मूल्य के केस में इक्वल रहेगा वस्तु का संख्या विक्रय मूल्य के केस में, विक्रय मूल्य के केस में ये रहेगा, ठीक है। पहला टाइप ये हो सकता है। दूसरा टाइप क्या हो सकता है आपका, नॉर्मली क्रय मूल्य दिया रहेगा या विक्रय मूल्य दिया रहेगा क्वेश्चन में, ठीक है। उसके बाद क्या दिया रहेगा, लाभ दिया रहेगा परसेंटेज में या हानि दिया रहेगा परसेंटेज में। और आपको क्या बोलेगा फाइंड आउट निकालने के लिए, फिर से क्रय मूल्य या विक्रय मूल्य। अगर क्रय मूल्य दिया रहेगा तो विक्रय मूल्य बोल देगा, अगर विक्रय मूल्य दिया रहेगा तो क्या बोलेगा आपसे, क्रय मूल्य फाइंड आउट कीजिए। क्या बोलेगा, क्रय मूल्य फाइंड आउट कीजिए, ठीक है। तब क्या बोल देगा, विक्रय मूल्य फाइंड आउट करने के। उसके बाद इसमें क्या ऐड कर सकता है आपका, छूट। क्या ऐड करेगा, छूट, जिसको भी हम क्या बोले थे, डिस्काउंट। टर्म्स इतना ही है ना, तो इतना ही कर सकता है ना। फिर आपका डिसऑनेस्ट सेलर वाला क्वेश्चन इसमें आता है, बेईमान दुकानदार जिसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, बेईमान दुकानदार, डिसऑनेस्ट सेलर। क्या आएगा, डिसऑनेस्ट सेलर।
ये सब टाइप है। इसके बाद क्या क्वेश्चन बन सकता है, इस सब का मिसलेनियस बन जाएगा। क्या बन जाएगा? मिसलेनियस। सबको मिला देगा तो एक अलग सा क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक। इसके बाद इस क्वेश्चन में क्या कर सकता है, एकल छूट, एकल छूट बोलते हैं। जैसे दो लगातार छूट दिया रहेगा, जैसे जान जा, जाते हैं ना कभी दुकान में आप लोग तो देखते हैं कि क्या दिया रहता है कि 20% का छूट, फिर उसके बाद आपको 20% और छूट दिया जाएगा, ठीक है, दो बार छूट दिया जाता है, तो ओवरऑल कितना छूट मिलता है। तो ये देखिएगा तो आप लोग को पता चलेगा कि हम तो कम ही छूट में लेके आ गए, ठीक। और उसके बाद क्या क्वेश्चन आएगा इसमें, buy one get one free वाला कंसेप्ट देखे हैं ना, दुकान में दिया रहता है क्या, buy one get buy three get one free रहता है ना। और इसको और चेंज कर सकता है, buy three get five, get five, यहाँ फ्री है, यहाँ पे पांच मिल रहा है। तो ये सब बेसिक सा टाइप्स का क्वेश्चन है जो आपका profit and loss से बनता है, ठीक है। वही सारे क्वेश्चन को हम लोग यहाँ कवर करेंगे और एक ही क्वेश्चन को अच्छे से समझेंगे कि आखिर हम क्या कंसेप्ट यूज कर सकते हैं, क्या हमारा बेसिक सा अप्रोच होगा, क्या मेरा फास्ट अप्रोच होगा, ये सारे क्वेश्चन को सॉल्व करने का। आइए कुछ क्वेश्चन आपके सामने है और उसको हम लोग सॉल्व करते हैं और आगे बढ़ते हैं। देखिएगा, एक पोशाक का लागत मूल्य कितना दिया हुआ है, 850 रुपया, और बिक्री कर 5% लगाया गया, तो बिक्री तो बिल राशि बताइए। अब सुनिए, बिक्री कर क्या है, वही ना टैक्स है जिसको आप लोग जीएसटी अभी पढ़ रहे हैं, ठीक है, यही ना टैक्स लगा दिया गया। अब सुनिए, 850 रुपये का वस्तु था, अब इसमें क्या किया, ये 5% का टैक्स ऐड कर दिया। कितना ऐड कर दिया, 5% का। तो 800 का 5%, 850 रुपया का 5% कितना होगा, पाँच बटा सौ, ये क्या आ जाएगा, पचास पच्चीस होगा, आठ पच्चीस चालीस दो बयालीस, एक डिसमल यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, इतना रुपया आ गया। तो पचास आ बयालीस कितना होगा, नब्बे दो बानवे, ये नंबर ऑप्शन आया। बेसिक सा क्वेश्चन ये था। देखते हैं ना आजकल दुकान में जाते हैं तो प्राइस बना देता है आपको बिल, और फिर जीएसटी ऐड कर देगा, स्टेट जीएसटी ऐड करेगा और सेंट्रल जीएसटी भी ऐड कर देता है। तो बेसिक सा क्वेश्चन ये आया इस पे कि क्या होता है ये। किस, किस वस्तु को 900 रुपया में बेचने से, किसी वस्तु को 900 रुपया में बेचने से किसी व्यक्ति को 25% की हानि होती है, इस वस्तु को 1600 रुपया में बेचने पे कितने प्रतिशत का लाभ होता है। अब देखिए ये कैसे क्वेश्चन बनाएंगे।
अब हम फार्मूला कुछ देर के लिए भूल जाइए, ठीक है, कि क्या होता है, समझते हैं। पच्चीस प्रतिशत इक्वल टू क्या होगा, एक बटा चार। क्लियर हुआ जो शुरू में समझाए। सीपी कितना है, चार। इस केस में क्या हो रहा है आपको, हानि हो रहा है। क्या हो रहा है, हानि, राइट। तो हानि याद रखिएगा, माइनस साइन हम किसके लिए यूज करेंगे हमेशा, हानि के लिए, और प्लस साइन दिया रहेगा जहां भी मेरा, तो समझ जाइएगा कि क्या दिखा रहे हैं हम, लाभ दिखा रहे हैं। क्या दिखा रहे हैं, लाभ। तो यहाँ पे एसपी कितना हो जाएगा इसका, एक घट के कितना हो जाएगा, तीन। अब सुनिए, किसी वस्तु को नौ सौ रुपया में बेचने पे ना, अगर तीन का वैल्यू दिया हुआ है आपको नौ सौ रुपया, कितना दिया हुआ है, नौ सौ रुपया, तो चार का वैल्यू पूछ रहा है, तो कितना गुना है, तीन सौ गुना है, तो चार भी कितना गुना होगा बताइए, तीन सौ गुना, यानी कितना रुपया हो गया आपका, बारह सौ। कितना आ गया, बारह सौ। फॉर्मूला यूज करेंगे, करेंगे जब जरूरत पड़ेगा तो करेंगे, अभी चल रहा है, अभी ऐसे ही कंसेप्ट यूज कीजिए, कितना याद रखिएगा। और इसी वस्तु को क्या किया जा रहा है, सोलह सौ रुपया में बेचा जा रहा है, कितना, सोलह सौ रुपया में। अब सीपी हो गया। अब आइए अगेन, इसका एसपी कितना हो गया, सोलह सौ रुपया। कितना हो गया, सोलह सौ रुपया, राइट, सोलह सौ रुपया। तो आपसे क्या पूछ रहा है, कितना सौ, अब बारह सौ रुपया के वस्तु को सोलह सौ रुपया में बेचेंगे तो लाभ ही ना होगा, तो लाभ कितना होगा आपका, सोलह सौ माइनस बारह सौ, कितना रुपया का हुआ, चार सौ रुपया का। लाभ प्रतिशत क्या होगा, पूरा हम बेसिक सा कवर किए हैं इस वीडियो में, तो आप लोग का एक भी डाउट नहीं होना चाहिए। अब इसके नीचे क्या होगा, सीपी। सीपी कितना आ रहा है, बारह सौ गुने हंड्रेड, कितना आएगा, हंड्रेड बाई थ्री, यानी तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन प्रतिशत, तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन प्रतिशत। ठीक है, बेसिक सा क्वेश्चन उठाए, एक ही क्वेश्चन को क्लियर करते चलेंगे, ठीक है, कुछ भी नहीं छूटना चाहिए कंसेप्ट। अब आइए इस क्वेश्चन को देखते हैं। एक व्यापारी, व्यापारी आ ही गए, एक व्यापारी को एक कुर्सी को बेचकर पचास प्रतिशत का लाभ प्राप्त होता है। यदि वह एक बटा चार की दर से खरीदता और पहले वाले ही सम, समान विक्रय मूल्य पर बेच देता। ठीक है, अब क्या कर रहा है, खरीद वाला रेट घटा दिया, समझदार व्यापारी है। अब इसका सोल्यूशन देखते हैं क्या हो सकता है। देखिए पहले मैं बेसिक लिख रहा हूं क्योंकि एग्जाम में ट्रिक हमेशा याद नहीं रहता है, ठीक है, बेसिक याद रखना पड़ता है, आपको सिखाने के लिए समझाया जा रहा है टोटली। ट्रिक तो होता ही है, ट्रिक सारा मैं दे ही रहा हूँ, बट लेकिन एक बेसिक होना चाहिए जिससे आप कभी भी यूज कर सके, ठीक है, उसको अच्छे से समझे। अब सुनिए इसमें क्या है, मान लीजिए क्या होता है, क्रय मूल्य क्या हो सकता है, माना कि क्रय मूल्य क्या होगा? हंड्रेड। मालूम है आपको। लाभ कितना दिया हुआ है प्रतिशत में? एक सौ पचास, पचास दिया हुआ है ना, पचास प्रतिशत। तो विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा आपका? एक सौ पचास। क्लियर? अब क्या बोल रहा है, यदि एक बटा चार की दर से खरीदता है, अब क्या किया, दोबारा बार में ना क्रय मूल्य इसका घटा दिया। अब उसको दुकानदार से जान पहचान हो गया ना, तो अब कम कर रहा है। अब एक बटा चार भाग दोबारा बार में क्या कर रहा है, इसका क्रय मूल्य क्या हो रहा है, घट जा रहा है। क्या हो रहा है दोबारा बार में इसका क्रय मूल्य, जो दोबारा बार में जो इसका क्रय मूल्य क्या हो रहा है, घट जा रहा है। ठीक है, तो अब समझिएगा इसका क्रय मूल्य क्या होगा दोबारा में, समझिए एक बटा चार भाग हो जा रहा है तो सौ का एक बटा चार कितना होता है, पच्चीस। फिर भी विक्रय मूल्य कितना है, एक सौ पचास। इस केस में इसका लाभ कितना होगा, एक सौ पचास गुने पच्चीस बराबर क्या होगा, एक सौ पच्चीस होगा। लाभ प्रतिशत बराबर क्या होगा बताइए, लाभ कितना है एक सौ पच्चीस, क्रय मूल्य कितना हो गया पच्चीस, कितना आएगा फाइव हंड्रेड। तो समझिए पाँच सौ प्रतिशत का लाभ कमा रहा है। ठीक है, ऐसा भी दुकानदार होता है लोग। अब देखिए समझिए, क्लियर हुआ ना सारा कुछ। तो ये कंसेप्ट क्या था बताने के लिए कि आखिर जो कि अगर वन बाई फोर्थ ले लेते हैं या कुछ भी ले लेते हैं, अगर क्रय मूल्य को चेंज कर देते हैं थोड़ा देर के लिए, विक्रय मूल्य सेम रखते हैं, तो ये कितना प्रतिशत इसका हो गया। ठीक है, ये सारा टाइप का क्वेश्चन था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब अंकित मूल्य का आ गया, देखिए क्वेश्चन। किसी ग्राहक को एक मोटरसाइकिल जिसका अंकित मूल्य कितना दिया हुआ है, चालीस हजार। क्या है अंकित मूल्य, अंकित मूल्य कितना है इसका चालीस हजार। अंकित मूल्य कितना है इसका चालीस हजार। कितना है चालीस हजार है। खरीदने के लिए इतना रुपया देना पड़ता है। कितना रुपया देना पड़ता है, जो पे किया, ये क्या किया एक तरह से पे किया, क्या किया पे, मतलब इसका क्या हो गया, ये क्रय मूल्य हो गया। क्या हो गया इसका, इसका क्या हो गया क्रय मूल्य कितना हो गया, ठीक है इतना हो गया। अब बताइए कि उस पर कितना बिक्री कर देता है, तो बिक्री कर इसी पे ना दिया, तो पहले बिक्री कर निकाल लीजिए कितना आएगा, इतना से माइनस कीजिएगा तो अड़तालीस पे दो जीरो हो जाएगा। ठीक है, बिक्री कर इतना आ गया, कितना पे कर रहा है चालीस हजार पे, परसेंटेज में निकालना है तो हंड्रेड से, बारह। कितना? बारह प्रतिशत। कितना आएगा? बारह प्रतिशत। समझ में आया? जो फर्स्ट क्वेश्चन बनाए हुए थे तो इसमें क्या किए थे हम? बीच का गैप दे दिए थे, वही बिक्री कर क्या था जो अभी जीएसटी बता रहे थे आप लोगों को, बारह प्रतिशत। देखिए डेटा भी फिट था ऐसा ही कि पाँच प्रतिशत आया, बारह प्रतिशत आया, अब शायद कहीं अठारह प्रतिशत मत आ जाए। अब देखते हैं, कृष्ण बल्लभ ने एक घोड़ा कितना में खरीदा? दो सौ पचास रुपये में खरीद कर चार प्रतिशत लाभ पर बेच दिया, तो घोड़ा का विक्रय मूल्य। सेम क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है, वही फार्मूला यूज कीजिए। बस मैं क्वेश्चन इसलिए ऐसा दे रहा हूं कि आपको पता चले कि फार्मूला नहीं यूज करें, ठीक है, बस जो मैं कंसेप्ट सिखाया हूं वो यूज करें। तो इसका एक बटा पच्चीस हो गया। तो अब देखिए ये पच्चीस का वैल्यू कितना दिया हुआ है? दो सौ पचास, दस गुना, तो एक भी दस गुना हो जाता है, होगा ना, दस हो गया, तो दस रुपये का तो इसको क्या हो रहा है लाभ, तो दस जोड़ दीजिएगा कितना आएगा विक्रय मूल्य, तो दस जोड़ दीजिए, बात खत्म। कैसे भी बनाइए, ठीक है। दो सौ साठ रुपये आया ना, दो सौ साठ कहीं ऑप्शन में होगा, यहाँ पे क्लियर हुआ। डायरेक्ट यहाँ ऐसे भी लिख सकते थे ना वहीं कि पच्चीस था, इसका सीपी एक का लाभ था, लाभ कितना था, प्रॉफिट कितना था एक, तो, तो कितना हो जाएगा पच्चीस प्लस एक मिलकर छब्बीस, ये इसका एसपी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एसपी हो जाएगा। आ रहा है समझ में सारा कंसेप्ट? पूरे कंसेप्ट का यूज कर रहा हूं मैं, ठीक है। अभी जितना भी सिखाया हूं सारा कुछ इसमें समझा रहा हूं, एक एक क्वेश्चन को इतना डेप्थ में बता रहा हूं कि आप लोग से कुछ ना छूटे, ठीक है, और छूटना भी नहीं चाहिए। अब अब देखिए, किसी वस्तु को पाँच सौ में बेचने पर पच्चीस प्रतिशत का लाभ होता है, तो उसे कितने में बेचा जाए कि ताकि सौ दस प्रतिशत का लाभ हो। अब सुनिए, पाँच सौ में बेचने पे, अब इसको कैसे बना सकते हैं, अब क्या करें, पाँच सौ रुपया में बेचने पे कितना का लाभ होता है, पच्चीस प्रतिशत का लाभ होता है। कितना? पच्चीस प्रतिशत का लाभ होता था। याद कीजिएगा कि जब विक्रय मूल्य दिया रहा था, क्रय मूल्य निकालने के लिए हंड्रेड बटा हंड्रेड प्लस लाभ होता था, तो एक सौ पच्चीस हो गया। तो ये क्या हो गया, क्रय मूल्य निकल गया। क्या हो गया, क्रय मूल्य निकल गया। अब फिर से विक्रय मूल्य निकालना है, लेकिन हानि हो रहा है, तो यहाँ पे नब्बे बटा सौ कर देंगे। क्या कर देंगे, नब्बे, क्योंकि हानि में दस घटा, ई सौ से सौ कट गया, ई कितना से गया बताइए, फोर, फोर टाइम्स गया। कितना गया, फोर टाइम्स गया, ठीक है। तो नौ चौका छत्तीस, तीन सौ साठ, ये आया आंसर। आया समझ में? तो इसको डायरेक्ट कैसे लिख सकते थे, सौ सौ दिखाने का जरूरत ही नहीं था। एक सौ पचास यहाँ लिख, पाँच सौ यहाँ लिख देते, नब्बे ऊपर एक सौ पच्चीस नीचे।
ठीक है, डायरेक्ट ऐसे भी लिख सकते थे क्योंकि पहली बार का लाभ था, मतलब क्रय मूल्य निकाले हैं, यहाँ तक क्या निकाले हैं, क्रय मूल्य, फिर बाद में ये वाले स्टेप में क्या निकाल दिए हैं, विक्रय मूल्य। इसको दो लाइन में लिख सकते थे, लेकिन इतना तो टाइम रहेगा नहीं एग्जाम में, तो कभी कभी फास्ट भी बनाएंगे, डायरेक्ट छत्तीस तीन सौ साठ। क्लियर आ रहा है समझ में? अब आइए, कोई व्यक्ति दो घोड़े प्रत्येक को छह सौ रुपए में बेचता है, एक उसे बीस प्रतिशत के लाभ पे प्राप्त होता था, दूसरे उसको बीस प्रतिशत। अब याद रखिएगा ऐसा कॉन्सेप्ट, विक्रय मूल्य अगर बराबर हो, विक्रय मूल्य क्या हो, बराबर हो, विक्रय मूल्य क्या हो, बराबर हो, ठीक है, और लाभ प्रतिशत और हानि प्रतिशत भी इक्वल हो, क्या हो, इक्वल हो, तो हमेशा ऑलवेज याद रखिएगा हानि ही होता है। क्या होता है, हानि ही होगा, ऑलवेज क्या होगा, हानि ही होगा। वो कितना होगा, जो ये प्रतिशत दिया रहेगा उसका स्क्वायर, जैसे मान लीजिए बीस प्रतिशत दिया हुआ है, इसका स्क्वायर डिवाइडेड बाई हंड्रेड, यानी चार सौ बाई हंड्रेड, यानी चार प्रतिशत का हानि होगा। याद रखिएगा चार प्रतिशत का हानि होगा। कितना होगा, चार प्रतिशत का हानि होगा। क्लियर? एक एक चीज ऐसे ही समझना है आप लोग को, ठीक है। क्वेश्चन बेसिक से लेना है, उस पर कुछ ट्रिक्स पे काम करना है और बेसिक्स को दिमाग में फिट बैठाना है। आया समझ में? क्या यहाँ पे हम समझाएं कि कोई व्यक्ति दो घोड़े प्रत्येक को छह सौ रुपए में बेचता है, मीन्स हम क्या दिखा रहे हैं आपका कि देखिए ये विक्रय मूल्य क्या है, बराबर है, विक्रय मूल्य क्या है, बराबर है। एक पे क्या हो रहा है, लाभ हो रहा है उसको बीस प्रतिशत का, और दूसरे पे क्या हो रहा है, हानि हो रहा है। क्या हो रहा है, दूसरे पे उसको हानि हो रहा है। क्या है, लाभ और हानि दोनों आपस में कितना दिया हुआ है, इक्वल होना चाहिए, कुछ भी डेटा होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए, ठीक है। तो उस केस में हमेशा क्या होगा, हानि ही होगा। वो भी कितना होगा, जो ये डेटा रहेगा ना लाभ या हानि का, उसका स्क्वायर करके सौ से डिवाइड कर दीजिए, वहीं जाके आंसर आएगा। अब आइए, चलिए डीवीडी प्लेयर आ गया, बहुत दिन बाद दिख रहा है डीवीडी प्लेयर। एक इलेक्ट्रॉनिक दुकान है, ठीक है, दुकान का मालिक अपने ग्राहक को लागत मूल्य से बाईस प्रतिशत अधिक प्रभार लगाता है, मतलब वहीं अधिक देता है। एक ग्राहक ने एक डीवीडी प्लेयर के लिए इतना रुपया अदा किया, तो डीवीडी प्लेयर का लागत मूल्य कितना है, ठीक है। तो अब मान लीजिए लागत मूल्य अगर बाईस प्रतिशत ही ज्यादा लगा रहा है, क्या लगा रहा है, बाईस प्रतिशत ही ज्यादा लगा रहा है, ठीक है, मीन्स क्या लगा रहा है ये एक सौ बाईस रुपया हो गया इसका, क्या हो गया, एक सौ बाईस रुपया। तो एक सौ बाईस रुपया है ना, एक सौ बाईस रुपया, ठीक है। तो एक सौ बाईस रुपया का वैल्यू कितना दिया हुआ है, इतना दिया हुआ है। एक सौ बाईस रुपया का वैल्यू कितना दिया हुआ है, इतना।
तो आपसे क्या पूछ रहा है, सौ का वैल्यू पूछ रहा है ना। अब देखिए, अब डेटा से कभी-कभी कैसे खेला जाता है ना, ये हम आपको दिखाते हैं। अब ऑप्शन चेक कीजिए, यहाँ पे दो है, यहाँ पे अठारह है, तो पता है कि दो में कब मल्टीप्लाई करेंगे कि अठारह होना चाहिए, क्या कि यहाँ पे डिसमल में कोई दिख उख नहीं रहा है, तो ये पता चल रहा है कि कोई भी आएगा तो आंसर का है कि जीरो वहां पे जाके आंसर, और दो दो जीरो दिख रहा है यहाँ पे। अगर दो दो जीरो नहीं दिखता है यानी इतना ही हमको निकालना है। क्या हमको निकालना है, इतना ही का वैल्यू चेक करना है, ठीक है, क्या कि वो उसके लिए दो जीरो दिख रहा है मेरा, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पे कितना है, आठ है, यहाँ पे कितना है दो, तो आप बताइए कि किसमें दो से मल्टीप्लाई करेंगे कि लास्ट में आठ आ जाएगा, तो नौ दूनी अठारह, नौ से मल्टीप्लाई करेंगे ना, तो अब देखिए नौ ऑप्शन में कहाँ है, यहाँ पे एक ही है नौ, क्या कि एक जीरो इसके लिए यहाँ पे जाएगा, यहाँ पे पांच आएगा तो होगा नहीं, यानी नब्बे होगा, यानी कितना आंसर आएगा नौ हजार। समझे, ऐसे कभी-कभी निकालने का जरूरत ही नहीं है ऑप्शन, क्यों, क्योंकि इसके लिए एक जीरो हट गया, क्या हो गया, एक जीरो हट गया, और बारह एक सौ बाईस में नौ से कीजिएगा तो इतना ही आता है मल्टीप्लाई करने पे। क्लियर हुआ? तो ये क्या होता है, यूनिट डिजिट का कंसेप्ट होता है। क्या होता है, यूनिट सम, यूनिट डिजिट का कंसेप्ट होता है। क्या होता है, यूनिट डिजिट का कंसेप्ट, जो आप लोग को पता ही है नंबर सिस्टम में पढ़ा जाता है कि किस नंबर से क्या मल्टीप्लाई किया जाएगा कि यूनिट डिजिट पे क्या आएगा। तो ये सारा कंसेप्ट समझ गए, तो डायरेक्ट आंसर भी निकल गया। आइए देखते हैं ये क्वेश्चन। स्टेशनरी की दुकान पे अपने ग्राहकों से लागत कीमत से अट्ठाईस प्रतिशत अधिक लेता है। यदि एक ग्राहक स्कूल की किताबों के लिए इतना रुपया देता है, अदा करता है, तो स्कूल की पुस्तकों की लागत कीमत अदा की। अब देखिए सेम क्वेश्चन था, कंसेप्ट वही था, अट्ठाईस प्रतिशत माने एक सौ अट्ठाईस रुपया के जगह पे वो कितना दे रहा है आपको, पैंतालीस सौ चौवालीस दे रहा है, ठीक है। तो सौ का वैल्यू निकाल देना है आपको, बस जो आएगा वही आंसर होगा। सेम क्वेश्चन था, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब देखिए, एक दुकानदार अंकित मूल्य पर पंद्रह प्रतिशत का छूट पर रेडियो बेचने पर पच्चीस प्रतिशत का लाभ कमाता है, तो रेडियो का अंकित मूल्य और क्रय मूल्य का अनुपात याद कीजिए, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो mark price by cost price का रेशियो क्या होता है, हंड्रेड plus minus profit percent होगा या लॉस परसेंटेज में होगा, by hundred minus discount percent जो रहता है। क्लियर? अब देखिए डेटा कितना आसानी से बन जाएगा। अंकित मूल्य और क्रय मूल्य का, ठीक है, यानी मार्क प्राइस को अंकित मूल्य बोलते हैं और सीपी को क्या बोलते हैं, क्रय मूल्य का रेशियो क्या होगा, तो हंड्रेड तो लिख देंगे, परसेंटेज ढूंढिए पहले पंद्रह प्रतिशत और पच्चीस प्रतिशत लाभ यहाँ, तो पच्चीस यहाँ ऐड कीजिए। डिस्काउंट कितना दे रहा है आपका पंद्रह, तो हंड्रेड माइनस पंद्रह कीजिए, एक सौ पच्चीस बटा पचासी, पाँच से किया जाएगा कितना पच्चीस, और सत्रह पचे पचासी, यानी सत पच्चीस अनुपात सत्रह, कहीं ऑप्शन में है पच्चीस अनुपात सत्रह। क्लियर आया समझ में? पच्चीस अनुपात सत्रह, पच्चीस अनुपात सत्रह हुआ। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में इस कंसेप्ट पे पूछा गया, बहुत बार अब पूछा जाएगा, ठीक है। आइए अब, अब देखिए एकल छूट का कंसेप्ट यही है। जैसे याद रखिएगा, इसके पहले हम लोग एक सक्सेसिव पढ़े थे, क्या पढ़े थे? सक्सेसिव, परसेंटेज में देखे होंगे, उसमें ए बी फार्मूला यूज किए थे। क्या यूज किए थे? ए बी फार्मूला। इसमें क्या हम बताए थे कि A plus B plus A B by hundred, तो याद आ रहा है ना, तो ये होगा, ठीक है। वो परसेंटेज के वीडियो में है, वो देख सकते हैं आप लोग, देखिएगा। यहाँ पे चालीस प्रतिशत और बीस प्रतिशत का दो क्रमिक छूट दिया गया है। यहाँ पे छूट है, छूट का मतलब क्या होता है? छूट, छूट मतलब क्या होता है? कोई भी चीज पे माइनस। छूट का मतलब क्या होता है? कोई भी चीज पे माइनस करना। छूट का मतलब क्या होता है? कोई भी चीज पे माइनस करना। किसी को अगर छूट दिया जाता है तो क्या किया जाता है? मीन्स माइनस किया जाता है। क्या किया जाता है? उसमें से माइनस। अगर कोई दस प्रतिशत छूट मांग रहा है तो दस रुपया कम करा रहा है। क्या करा रहा है वो? दस रुपया आपसे कम करा रहा है, ठीक है। तो अब समझिए, तो यहाँ पे यही कंसेप्ट यूज होगा आपका। चालीस प्रतिशत और बीस प्रतिशत का दो छूट दे रहा है, तो पहला चालीस प्रतिशत दे रहा है और दूसरा क्या दे रहा है आपका बीस प्रतिशत प्लस एगो चालीस माइनस में होगा, दूसरा का बीस क्या होगा माइनस में रहेगा, बटे में क्या रहेगा हंड्रेड रहेगा ना। ये माइनस चालीस हो गया, ये माइनस बीस हो गया। अब ये इंटू कीजिएगा तो क्या हो जाएगा प्लस में आ जाएगा। ये जीरो से ये जीरो कैंसिल आउट और ये जीरो से ये जीरो, ये कितना आएगा आठ।
तो माइनस साठ प्लस आठ कितना होगा? बावन, माइनस बावन। माइनस साइन क्या दिखाता है कि छूट दिया गया है, मतलब आप समझ जाइए, देखने में क्या लग रहा है कि चालीस प्रतिशत और बीस प्रतिशत का छूट दिया जाता है क्रमिक छूट। आप लोग समझ गए क्या कि वाह हमको तो साठ परसेंट मिल गया, लेकिन रियल में वो आपको बावन परसेंट का छूट दिया है। रियल में कितना दिया है आपको? बावन प्रतिशत का। इसी तरह दुकानदार लोग क्या करते हैं, छूट दिखाते हैं, देखते होंगे कि दो छूट दिया जाता है डायरेक्ट, जहां पे फ्लैट वर्ड लिखा रहता है वहीं समझिएगा, ठीक है, कि उतना मिल रहा है एक पे। अब समझिए क्या आ गया आपका, बावन रुपया का छूट आ गया। क्या आ गया? बावन रुपया का छूट आ गया। तो अब देखिए एक वस्तु के अंकित मूल्य पर इतना की छूट है, दो क्रमिक छूट है, इतना रुपया है। कितना? इतना रुपया है। मतलब बावन का वैल्यू कितना है बताइए, बावन का वैल्यू कितना है? नौ सौ अठासी। कितना है? तो हंड्रेड का वैल्यू कितना होगा? अब देखिए थोड़ा सा दिमाग लगा सकते हैं आप लोग डायरेक्ट आंसर भी निकालने के लिए। सर ये बावन पचास प्रतिशत के आसपास है, ठीक है, इसका डबल है, क्या है इसका डबल से थोड़ा कम है, तो यानी नौ दूनी अठारह एक उन्नीस सौ, इसका डबल कितना जाएगा, नौ दूनी अठारह उन्नीस सौ से थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा, लेकिन उन्नीस सौ थोड़ा सा कम यानी उन्नीस सौ के आसपास आंसर होगा। तो उन्नीस सौ के आसपास का आंसर कौन है ये, तो इसका आंसर यही होगा उन्नीस सौ। आया समझ में? जैसे देखिए ये डबल से थोड़ा कम है ना, डबल डबल कीजिएगा तो एक सौ चार आ गया, कितना आ गया एक सौ चार। इसका भी डबल कीजिएगा नौ दूनी अठारह, इसमें कीजिएगा तो एक उन्नीस सौ और ये आठ दूनी सोलह, ठीक है, उन्नीस सौ चला जाएगा और ये सोलह इधर तीस कितना हो गया, तीस हो गया ना, तीस और तीस हो गया, पैंतीस सत्तर, सत्तर और छः छिहत्तर, सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सिक्स रुपये ज़्यादा होगा, लेकिन थोड़ा सा कम करना है ये उन्नीस सौ के आसपास, तो उन्नीस सौ के आसपास यही आंसर है, बाकी सब उन्नीस सौ से ज़्यादा है, इसीलिए ये सारा क्लियर नहीं हो पाएगा, आंसर ये नहीं होगा, ठीक है। इसी को ऑप्शन एलिमिनेशन मेथड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Option elimination. अब कटाने का क्या जरूरत है, ऑप्शन दिया हुआ है मेरे पास, ऑप्शन से काम करेंगे। तो ये, ये क्या था आपका एकल छूट का कंसेप्ट। क्या था आपका एकल छूट का कंसेप्ट, ठीक है, क्लियर हुआ। यहाँ पे अंकित मूल्य दिया हुआ रहता है, यहाँ पे क्या रहेगा, एक परसेंटेज में दिया रहेगा, दूसरा दिया रहेगा और ओवरऑल इसका फाइंड आउट करना रहता है, ठीक। यहाँ पे कभी ये भी दिया रहेगा कि यहाँ तो एकल छूट का ना वैल्यू दिया हुआ है, और कभी-कभी क्या दिया रहेगा आपको कि ओवरऑल मिला के छूट देने के बाद कितना होगा इसका वैल्यू बताइए, अड़तालीस बचेगा, कितना, सौ में अड़तालीस बचेगा, तो वो उसका वैल्यू दिया रहेगा। वो सब भी हम क्वेश्चन करेंगे, ठीक है।